shrikant tyagi प्रकरण लगातार तूल पकड़ता जा रहा है। अभी तक जो त्यागी समाज के लोग हैं वो ठीक कमिश्नर के सामने चौधरी चरण सिंह पार्क में शांतिपूर्ण तरीके से धरना प्रदर्शन कर रहे थे, लेकिन अब देखिए कि जो आ, मामला है वो और ज़्यादा तूल पकड़ गया है और जो नाराज़ लोग हैं वो अब यहाँ कमिश्नरी ऑफिस के ठीक सामने डेरा डालकर बैठ गए हैं। इसी मामले को लेकर जो एक और इनके जो साथी हैं वो यहाँ भूख हड़ताल पर बैठे हुए हैं और उनकी जो तबीयत है वो भी तबीयत थोड़ी उनकी खराब हो गई है और इसको लेकर देखिए जो त्यागी समाज के लोग हैं उनमें जो गुस्सा है वो और ज़्यादा बढ़ गया है। आसपास के जो लोग हैं उनको भी बुला लिया गया है और यहाँ पर ही अब जो भट्टी है उसको चढ़ाने का जो ऐलान है वो इनकी तरफ से कर दिया गया है। क्या ऐसी बात रही कि शांतिपूर्ण तरीके से इनका धरना प्रदर्शन चल रहा था और आखिरकार इनको क्यों कमिश्नरी पर आकर अपनी मांगों को लेकर यहाँ धरने पर बैठना पड़ रहा है, यही हम बात कर लेते हैं। सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे मांगेराम त्यागी जी से, जो इस पूरे आंदोलन की अगुवाई कर रहे हैं। मांगेराम जी, आपसे जानना चाहूंगा कि आप तो सामने कमी बैठे हुए थे कमिश्नरी पार्क में, फिर ऐसी क्या वजह रही कि आपको यहाँ कमिश्नरी ऑफिस के सामने आना पड़ गया?
और जी हम जो चक्कर काट रहे थे ना इस तरह, अब वो जो दरवाजा उसमें तो वो लग रहा है, उसमें कोई आदमी कम से बड़ा इनको ढाल सा था, हम इनके कोई आ गया, आगे पुलिस की जीप थी। हम लोग सोचा भाई पुलिस वाले नुका रहे चले जाओ अंदर, कुछ होता हो कुछ समाधान होता हो हमारा, हम यहाँ बैठ गए। हाँ, और वहाँ इतने मोटे मोटे मच्छर, सुबह से इन्होंने जानबूझ के बिजली काट रखी। जो एक सामी लैट्रिन बाथरूम है फ्रेश होने का, उस पर ताला, जो इन्हें करना था कर रहे। तो यहाँ पता लगा कि यहाँ बहुत सफाई है, जब तक हम आए यहाँ बहुत ठीक ठाक सा हो रहा है। देखो अगर इनके दिमाग में यह बात हो शासन और प्रशासन के कि हमारा दमन कर कर या हमें डरा को आँख दिखा को, नोटिस आ रहे हैं मेरे पर, मेरे पास सौ का हमारे फोन आ रहा है, कप्तान साहब पे यहाँ फोन आ रहा है। अब मैं कहा भाई एक यहाँ भी एफ आई आर कर दो, वहाँ भी कर दो, इस तरह नहीं हम डरने वाले। कई मुकदमे पहले रख रहे। आप एक बात बताओ, जब किसानों की हम लड़ाई लड़ रहे उसमें हमारे पर मुकदमे लग गए, तो मेरे समाज की बात है, तो हमारी बहन बेटी, हाँ अगर जान भी जाएगी तो जान देंगे, पीछे नहीं हटने के। और हम इन्हें ये बताना चाह रहे कि इतना बड़ा मसला नहीं था जितना इन्होंने कर दिया। ये इतना बड़ा मसला नहीं था। जिस आदमी को वोट दे रहे हैं, अगर मैं कहीं गांव में चुनाव लड़ रहा है, किसी ने मेरे सपोर्टर ने गलती कर दी, मैं उसको धमकाऊंगा, करूंगा प्यार से। उनका महेश शर्मा जी का ये बना था, श्रीकांत को बुलवाते, उसको टाइट करते, तू हमारा आदमी यार क्यों तन्ने ऐसा करा, दोनों उठा के फैसला करा देते। आप प्रमुख सचिव से बात करोगे, आप कमिश्नर को धमकाओगे, आपको लाइसेंस दे रखा सरकार ने। हम मोदी जी और योगी से पूछना चाह रहे हैं, इन पर कोई सर्टिफिकेट भी आया क्या? भाई हम तो गांव के आए थे, हमें तो पता नहीं हो सकता। जो एक आईपीएस और आईएएस जो देश की रीढ़ होती है, आप उन्हें एक पब्लिक प्लेटफॉर्म पर धमकाओगे, क्या एक जो है ना कानून आ जाएगा, कौन तो डर जाएगा फिर।
हम हर चीज का ढाई सौ तीन सौ मकान है, उनके सामने पेड़ लग रहे, बाउंड्री हो रही है, और जिस महिला ने वो पेड़ उखाड़े हैं, अगर इनके गलत हैं तो उनके पटवा दो
अच्छा, आज के बता, बता दीजिए मुझे, आप लोग यहाँ आ गए हैं तो क्या अनिश्चित काल के लिए बैठे हैं या कोई बात के बाद हल निकल जाएगा, कुछ ऐसा है?
ना। हमारा तो कोई ऐसा इरादा नहीं, हम तो वो लड़का है श्रीकांत, इधर कहा भाई उसे भेज दो, उसे लेकर चले जाएंगे अपने घर, और हमारे इन पर मामलों पर कार्रवाई हो जाए। और हमारा कौन सा यहाँ से इनकी साइड डोल बैठ रही है, हमारा ऐसा कोई नहीं है। इतना हमारे बीच में श्रीकांत नहीं आता और उन पर कार्रवाई नहीं होती। जो उस महिला को इंगला को जो है ना चार चार दिन और इस लड़की को वहाँ लेकर गए। भाई आप एक बात बताइए, सौ मीटर की दूरी पे हमारे सब वहाँ चिल्ला रहे या लड़की वहाँ रो रही, यहाँ हमारे माननीय योगी जी आ रहे। देखो योगी जी पे हमें विश्वास है और हमें ये भी पता था अगर योगी जी इस लड़की को बुलाया ना, हमने उनको कहा था अधिकारियों को केवल अकेले भेज देंगे हम, इसकी बात सुन लीजिए। इन्होंने दिख रहा था कि इनका ना इलाज हो जा महेश शर्मा का और यहाँ के meerut के सांसद का और इन अधिकारियों का, इन्होंने जानबूझ के मामला वो करा गया।
अच्छा, जान के नहीं मिलने दिया। अनु जी, आप तो चाहती थी मुख्यमंत्री से मिलना, लेकिन मुलाकात होने नहीं दी आपको।
जैसा कि यहाँ मेरा पूरा समाज मेरे साथ जुड़ा हुआ है, मैं तो उन सबके सामने बहुत छोटी बच्ची हूँ और मुझे बताने की ज़रूरत भी नहीं है कि क्या हुआ, सबको सब कुछ पता है। तो मेरा समाज मेरे लिए जो आगे बढ़ रहा है, जो मेरे लिए मांग रख रहा है, कोई वो मांग ऐसी नहीं है कि अमान्य है। सिर्फ वो ये कह रहे हैं कि अन्याय हुआ है, न्याय चाहिए। ना ही ये लोग किसी, किसी भी तरीके से कि सरकार के खिलाफ हैं या किसी एक इंसान के खिलाफ हैं। सिर्फ ये लोग मेरी बात को कहना चाह रहे हैं कि जो मेरे साथ अन्याय किया जिन लोगों ने, उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। और मैं भी अपील करूंगी अपने समाज के साथ जुड़कर कि सब लोग शांति बने रहे, शांति से लोकतांत्रिक तरीके से ये लड़ाई लड़े। शोर गुल्ला बदतमीज़ी अभी तक किसी ने नहीं की। देखो कितने सारे लोग जुड़े थे पहले भी, तब भी सब लोगों ने शांति का प्रदर्शन किया और अभी भी कर रहे हैं। बस इनकी जो मांग है वो मेरे से जुड़ी हुई है कि अन्याय का, अन्याय क्यों हुआ है, न्याय किया जाए, बस।
अच्छा अनु जी, अभी देख रहे हैं कि समाजवादी पार्टी का एक डेलीगेशन है, दो तारीख को आएगा, आपसे वहाँ मुलाकात करेगा आके नोएडा, तो इसे किस नज़रिए से देख रहे हैं?
देखो, मैं तो इस बात के बारे में कुछ नहीं जानती, ना ही मैं, मैंने फिर आपको बताया कि मैं तो अपने समाज के सामने, आप मेरे को देख भी रहे होंगे, इतने बड़े-बड़े बुजुर्ग मेरा समाज बैठा हुआ है, तो जो मेरा समाज चाहेगा, जो मेरे समाज का निर्णय होगा, क्योंकि आज अगर मुझे सुना गया है तो मेरा जब समाज, सर्व समाज मेरे साथ, ग्रामीण समाज और जैसे कि किसान मोर्चा से भी, जो भी मेरे साथ जुड़े हुए हैं, मैं उन सब लोगों के विपरीत ऐसा कोई काम नहीं करूँगी, ऐसा कहीं भी नहीं जाना चाहूँगी जहाँ से उनको परेशानी हो, क्योंकि ये आज जो सब लोग जुड़े हैं सिर्फ मेरी परेशानी के लिए जुड़े हुए हैं, तो मैं भी इनकी परेशानी का कारण नहीं बनना चाहूँगी। तो ये लोग यहाँ राजनीति करने के लिए थोड़ी ना बैठे हैं, कोई भी बस इंसाफ के लिए बैठे हुए हैं।
इंसाफ से। तो देखिए अन्नू त्यागी हैं, इनसे भी हमारी बात हुई और अभी आपने सुना। सबसे बड़ी बात यह है कि शांतिपूर्ण तरीके से इन लोगों का धरना प्रदर्शन चल रहा है, लेकिन जब इन लोगों की मांगे नहीं मानी गई और इन लोगों का सीधा आरोप है कि बाहर शांतिपूर्ण तरीके से धरना प्रदर्शन कर रहे थे, पारा आप देख रहे हैं कितना चढ़ा हुआ है, लेकिन बावजूद इसके बिजली काट दी गई, पानी की समस्या इन लोगों के सामने खड़ी कर दी गई और उसी से नाराज होकर ये तमाम लोग यहाँ अब कमिश्नरी ऑफिस के ठीक सामने धरने पर बैठ गए हैं। बात वही पुरानी है कि कुछ नहीं चाहिए, हक चाहिए और इंसाफ चाहिए, और इंसाफ लेने के लिए यदि किसी भी मोड़ पर इन लोगों को जाना पड़ा और कितना भी बड़ा आंदोलन करना पड़ा, उसके लिए ये पहले ही चेतावनी दे चुके हैं। वीडियो जर्नलिस्ट सत्येंद्र सिंह के साथ सनुज शर्मा, ABP Ganga, Meerut.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।